नमस्कार आप एन ए एच देख रही है निखिल भारत बोंगो साहित्य सम्मेलन अपनी स्थापना के सो वर्ष मना रहा है निखिल भारत बोंगो साहित्य सम्मेलन भारत के बंगाली साहित्यक व्यक्तितों का एक वार्षिक सम्मेलन है जो प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है पहला वार्षिक सम्मेलन बनारस में 1923 में सेंट्रल हिंडू बॉय स्कूल में आयोजित किया गया था और इसकी अध्यक्षता रवीन्डरनाथ टैगोर ने की थी निखिल भारत बॉंगो साहित्य सम्मेलन की दीमा हसाव जिला समिती भी हाफलों में शताब्दी और 13 वार्षिक सम्मेलन मना रही है जिला पुस्तकालय सभागार हाफलों में आज एक कारेक्रम का आयोजन किया गया कारेक्रम की शुरुआत सुभा लगभग 11 बच कर 30 मिनट बजे मुख्य अतिथी प्रसिद लेखक, लोक इतिहासकार और शोदकरता डॉक्टर अमलेंडू भटाचार जी के सम्मान के साथ हुई सम्मान समारों के बाद दीप प्रज्वलन, अतिथी का अभिनंदन और मुख्य अतिथी द्वारा भाशन दिया गया कारेक्रम में विशिष्ट अतिथी के रूप में बहिम चंद्रलंग थासा, सुर्जो थाउसेन और एफम इकबाल थे कारेक्रम के दौरान वरिष्ट पत्रकार को निखिल भारत बोंगो साहित्य सम्मेलन दीमा हसाओ जिला समिती द्वारा सम्मानित किया गया पत्रकार सिवों प्रसादनात, सुर्जो थाउसेन, बिद्लोप देब, पंकच कुमार देब और नीवस असम हिल्स के प्रधान संपादक समसुल एबी शामिल थे शाम के समय सांस्कृतिक कारेकरम भी आयोजित किये गए जहां लामदिंग के प्रमुख गायक ओहली दास ने दीमा हसाओ के स्थानिय तलाकारों के साथ तदर्शन किया कारण हेरंब राजारा जादे राजधानी शिलो माहिबं तारा बांगला शाहित्तो चर्चार सुधु प्रिष्टप शकता करेंनी तारा निजेरा शाहित्तो चर्चा करेंचें महाराजा शुरदर्प नारायन राम चर्चन्ड नारायन एबं परबुर्तिकाले गुविंदो चर्चन्ड नारायन बा क्रिष्टप चन्ड नारायन प्रत्ते केई बांगलाए गीत्र चना करेंचें एबं एर्जन महियोशी महिला राजमाता चन्ड प्रभादेवी तार प्रिष्टप शकताई एखाने ब्रिहन नारोदियो पुरान अनुबाद है चे अनुबाद करेंचें भोबनेस्षर बाचस्पती भट्टा चार्जो जेटा बांगला शाहित्तेर पुरान चर्चा रित एबंगसाहित्तु सम्मेलोने जेटा उद्देश्ट जेए ज्याकाने आचें शेई अन्चले निजस्च भाषा संस्वित उन्नोयने प्राच बाच लगण शेखानकार जनसाधारोने संगे मुत्त्री यभंग बंदुत्त्त पुर्ने संपर्को गुरेतोल बेन एई खेत्र अग्रोनी भूमी कानिया चन्, विशेश तो आजके गुनुजनी संगबर्दोनार केत्तर तारा जेटा करेचन्, तारा विशेश तारा एई अंचलेर विभिन्न गुस्टेर विशेश तो डिमासा संप्रदायर दुजन के संगबर्दीतो करेचन्, एटा निश्चन देहे करना न भूले, धन्यवाद.